नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम संदीप कुमार मीना है। मैं राजस्थान के दौसा ज़िले का निवासी हूँ। सिविल सेवा परीक्षा 2017 में इस वर्ष मेरी रैंक 852 रही और मुझे IPS service allot हुई है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपसे newspaper कैसे पढ़ें और स्पेशली हिंदी मीडियम वालों के लिए मैं बताना चाहूँगा, क्योंकि उनके सामने जो सबसे बड़ी समस्या आती है कि हिंदी में उनको लगता है कि कोई स्तरीय अख़बार नहीं है और उनको लगता है कि हिन्दू जैसा, अगर इंग्लिश मीडियम में हिन्दू जैसा newspaper है तो हम हिंदी मीडियम में मतलब ऐसा कौन सा अख़बार पढ़ें जो हिन्दू की बराबरी कर सके, या newspaper को हम किस तरह से पढ़ें। कई बच्चों को कई परेशानी आती है कि हम newspaper में क्या क्या पढ़ें, हमें समझ में नहीं आता, क्योंकि उसमें इतनी सारी न्यूज़ दी होती है तो उसमें हम कैसे अंतर करें कि ये हमारे काम की है या नहीं। तो इन सभी समस्याओं का समाधान मैं इस वीडियो में करना चाहूँगा। तो सबसे पहले मैं एक चीज़ आपको बताना चाहूँगा कि newspaper पढ़ने से पहले जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि हमें सिविल सेवा के प्रीलिम्स और Mains का जो जीएस के सिलेबस है उसे हमें पता होना चाहिए कि सिलेबस में हमारे क्या दिया हुआ है। जब तक आपको सिलेबस का पता नहीं होगा तब तक आप newspaper में अपने काम की चीज़ नहीं ढूंढ पाएंगे, क्योंकि हमारा जो newspaper है वो हमारे जीएस में हेल्प करता है, जीएस पेपर prelims में और Mains में, उसके अलावा हमारे इंटरव्यू में हेल्प करता है। तो हमें हमारा सिलेबस पहले मालूम होना चाहिए, अपने प्रीलिम्स और Mains के जीएस का सिलेबस मालूम होना, और सिलेबस में आपको रटा होना चाहिए। सिलेबस आपके सिरहाने पे जो आप सोते हैं या फिर आपके जो स्टडी टेबल है उसके आसपास सिलेबस की 2-3 कॉपियाँ चिपकी रहनी चाहिए। और हमेशा सुबह उठकर एक बार सिलेबस देखो, सोते वक्त एक बार सिलेबस देखो। सिलेबस आपके दिमाग में होना चाहिए। सिलेबस दिमाग में होने से आप newspaper में क्या काम की चीज़ है, क्या काम की चीज़ नहीं है, उसमें फ़र्क कर पाएंगे। तो पहली चीज़ आपको करना है सिलेबस। फिर दूसरी चीज़ है कि हमें हिंदी मीडियम में कई newspaper अवेलेबल है, तो हमें कौन सा newspaper पढ़ें जो हमारी जीएस की लगभग सारी आवश्यकताओं को पूरी कर सके। देखो दोस्तों, हिंदी मीडियम में कई न्यूज़पेपर्स आते हैं। जो सबसे पहले जो विद्यार्थी में जो काफ़ी लोकप्रिय है वो है इस समय dainik jagran. उसके अलावा आप jansatta पढ़ सकते हैं, उसके अलावा दैनिक भास्कर भी है, नवभारत टाइम्स भी है और Hindustan times भी है। लेकिन आप उस newspaper का चयन करें जिसकी सोच मध्यम मार्गी हो, जो एक्सट्रीम ना हो, जिसकी अतिवादी सोच ना हो, और ऐसी सोच भी ना हो कि जो किसी पार्टी पक्ष में झुका हो। तो हमें उससे बचने के लिए मैं कुछ newspaper का आपको नाम बताना चाहूँगा, उसको आप पढ़ सकते हैं। जैसे कि दैनिक भास्कर, उसकी मतलब काफ़ी जो उसके आर्टिकल्स है काफ़ी लिबरल होते हैं, जो हमारे एग्ज़ाम जो UPSC की डिमांड है उसे काफ़ी उसके अनुसार होते हैं उसके आर्टिकल्स। उसके अलावा आप Hindustan times भी दे सकते हैं, इकोनॉमिक टाइम्स भी पढ़ सकते हैं जो हिंदी में आता है, Hindustan times हिंदी में भी आता है, और नव भारत टाइम्स भी आप पढ़ सकते हैं, jansatta भी आप देख सकते हैं। dainik jagran के अंदर करंट का जो न्यूज़ है वो काफ़ी बहुत अच्छा आता है, लेकिन उसके कुछ एडिटोरियल्स आप अगर आप पॉलिटिकल एडिटोरियल्स को छोड़ सकते हैं, क्योंकि वहाँ कहीं ना कहीं कई बार लगता है कि वो काफ़ी अतिवादी हो गए, कई बार लगता है वो किसी एक पार्टी विशेष के पक्ष में झुक गए हैं, तो उन आप पॉलिटिकल आर्टिकल्स को छोड़ सकते हैं। वहाँ पे जो IR से रिलेटेड आर्टिकल्स हैं, इंटरनेशनल रिलेशन या इकोनॉमिक्स से या एनवायरनमेंट से रिलेटेड आर्टिकल्स हैं, वो पढ़ सकते हैं। तो मैं आपको ये तो हो गया हमारा कि हमें कौन सा newspaper पढ़ना है या कौन सा नहीं, और किस तरह के newspaper को हमें पढ़ना है। सबसे इम्पोर्टेंट है कि हमें newspaper में पढ़ना क्या है, क्योंकि जब तक हमें ये पता नहीं होगा कि newspaper में पढ़ना क्या है तब तक हम newspaper का अच्छे से अध्ययन नहीं कर सकते। newspaper एक करंट की मैगजीन की तरह होता है, अगर हम उसे डेली पढ़ें तो हमारा करंट काफ़ी समृद्ध हो सकता है। तो उसके लिए अब सबसे पहले हमें ये मालूम करना है कि newspaper हमें पढ़ना क्या है। तो मैं ये चीज़ एक आपको एक उदाहरण के माध्यम से, मेरे सामने कुछ newspaper रखे हुए हैं, उनमें से मैं एक newspaper उठाऊंगा और मैं आपको बताऊंगा कि इसमें से हमें क्या क्या पढ़ना है, कौन कौन से पेज उसके इम्पोर्टेंट होते हैं, कौन कौन सी न्यूज़ हमें छोड़ें पढ़ते वक्त और कौन कौन सी न्यूज़ पर हम नज़र गड़ाएँ और उसको वहाँ से newspaper में से कौन कौन सी चीज़ें हम नोट कर लें। तो मेरे सामने कुछ न्यूज़पेपर्स पड़े हुए हैं, तो उसमें से मैं एक newspaper उठा रहा हूँ और उसका नाम है dainik jagran. ये newspaper है dainik jagran. अब इसमें से मैं आपको कुछ न्यूज़ लूँगा और मैं बताऊंगा कि ये न्यूज़ हमारे काम की है या नहीं। तो आज की भी एक newspaper में लिखा हुआ है कि शाह ने कहा श्रद्धालुओं का दमन ना रुका तो उखाड़ फेंकेंगे केरल सरकार। तो ये न्यूज़ पॉलिटिकल न्यूज़ है, ये हमारे काम की नहीं, ये UPSC हमारे सिलेबस में कोई काम की न्यूज़ नहीं है, इसको हमें नहीं पढ़ना। इसमें जो हमारी काम की न्यूज़ बस सिर्फ ये है कि सबरीमाला मंदिर से रिलेटेड जो जानकारी है कि सबरीमाला मंदिर कहाँ स्थित है, कौन से भगवान का है, सुप्रीम कोर्ट का क्या वर्डिक्ट आया, वो हमारे काम की चीज़ है। अब किसी पॉलिटिशियन ने किसी सरकार के लिए क्या बोला वो हमारे काम की न्यूज़ नहीं है। अब जैसे ये दूसरी न्यूज़ है newspaper में, बिगड़ती आबो हवा पर सरकार सख्त। तो ये आबो हवा वाली जो न्यूज़ है ये एनवायरनमेंट के सेक्शन से रिलेटेड है, क्योंकि दिल्ली और एनसीआर के क्षेत्र में अभी हम देख रहे हैं कि वायु प्रदूषण बढ़ रहा है, तो वायु प्रदूषण बढ़ रहा है तो सरकार क्या स्टेप उठा रही है उसके लिए। तो Mains में क्वेश्चन आ सकता है हमारा कि सरकार ने दिल्ली जो एनसीआर में वायु प्रदूषण बढ़ रहा है उसके लिए क्या क्या स्टेप उठाए जा रहे हैं। तो ये सब चीज़, ये न्यूज़ हमारे काम की न्यूज़ हो गई, एनवायरनमेंट सेक्शन से जुड़ी हुई है तो ये हमारे सिलेबस में है, तो ये हमारे काम की हो गई। इसी तरह अगर इसमें देखें अगली न्यूज़ है श्रीलंका में गहराया राजनीतिक संकट, राष्ट्रपति सिरिसेना ने निलंबित की संसद। ठीक है, अब ये IR वाला सेक्शन हो गया। IR में दो देशों के संबंध या हमारी जो सिलेबस है IR का, उसमें यह है कि भारत का अन्य अपने पड़ोसी और अन्य देशों के साथ संबंध। उसके अलावा एक और उसमें है कि विभिन्न देशों की घटनाएं, घटनाचक्र। तो ये हमारा पड़ोस में है श्रीलंका, हमारा पड़ोसी राष्ट्र है, इसके जो राजनीतिक उठापटक हो रही है यहाँ, तो उसका कहीं ना कहीं भारत पर भी प्रभाव पड़ता है, भारत के साथ श्रीलंका के संबंधों पर भी प्रभाव पड़ेगा। तो इन घटना को, ये जो कि IR का टॉपिक है हमारे सिलेबस में दिया हुआ है, तो ये हमारी काम की न्यूज़ हो गई। ठीक है, ये करंट की भी न्यूज़ हो गई और IR का सेक्शन भी बन गया। इंटरनेशनल रिलेशन वाला जो पेपर हमारे सेकंड में है GS Mains में, और IR वाला सेक्शन हमारे प्री में भी है, उसके अलावा करंट वाला सेक्शन भी है, तो ये दोनों चीज़ें कवर कर रहा है। ठीक, इसी तरह अगर हम फ्रंट पेज पे देखें तो चुनाव से पहले कांग्रेस को याद आए पुराने नेता। ये चूंकि पॉलिटिकल न्यूज़ है, हमारे कोई काम की नहीं है, इस न्यूज़ को हमें नहीं पढ़ना, हमारे UPSC से इस न्यूज़ का कोई संबंध नहीं है। ठीक, अब एक अगली न्यूज़ है, बाज नहीं आया पाकिस्तान तो सेना के पास खुले हैं दूसरे विकल्प। ये हमारे इंटरनल सिक्योरिटी से और आउटर हमारे इंटरनेशनल रिलेशन से जुड़ा हुआ है, तो इसको आप पढ़ सकते हैं। ठीक है, ये न्यूज़ हमारी इंटरनल सिक्योरिटी और बाहरी सिक्योरिटी से जुड़ा हुआ है, तो इसको आप पढ़ सकते हैं। ठीक है, अब छत्तीसगढ़ में IED विस्फोट में 4 जवान शहीद, 2 घायल। क्योंकि ये न्यूज़ कोई करंट में भी नहीं आनी और ना कोई एग्जाम में आनी, लेकिन इस न्यूज़ से रिलेटेड दूसरी चीज़ हमारे काम की है, वो है नक्सलवाद। ठीक है, क्योंकि ये नक्सलवाद की वजह से हुआ वहाँ छत्तीसगढ़ में इस तरह का, तो हमें यह देखना है इससे रिलेटेड नक्सलवाद की समस्या है क्या, क्या कारण है। तो हम इस न्यूज़ चर्चा में तो इसके द्वारा हम नक्सलवाद पे नेट पे जाकर या अन्य बुक्स में हमारे नोट्स है उसमें जाकर नक्सलवाद के बारे में थोड़ा बहुत देख सकते हैं। ठीक है, वैसे सीधी सीधी कोई काम की न्यूज़ नहीं है। अब आगे आप आ सकते हैं, मैं फर्स्ट पेज पे आया, अब मैं आपको लास्ट पेज में, फिर हम बीच के पेजों पे चलेंगे। तो newspaper का पहला पेज बहुत इंपॉर्टेंट होता है, फ्रंट पेज। अब हम लास्ट पेज पे आते हैं, फिर हम बीच के पेजों पे आएंगे, फिर मैं बताऊंगा वहाँ कौन कौन से हमारे पेज इंपॉर्टेंट हैं। तो लास्ट का पेज और फ्रंट पेज दोनों पे बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ होती है, तो पहले हम उनको देखेंगे। फिर बीच के जो पेज है, जैसे sports से रिलेटेड हुआ, इकोनॉमी से रिलेटेड हुआ, IR से रिलेटेड हुआ, साइंस एंड टेक से रिलेटेड हुआ, उन पर हम जाएंगे। अब ये लास्ट पेज है, अब इसमें लिखा है कि एक खबर है कि माँ के लिए वरदान है स्तनपान। तो ये है इम्पोर्टेंट है, क्योंकि सरकार भी स्तनपान को बढ़ावा दे रही है कि बच्चों में कुपोषण को दूर करने के लिए स्तनपान जरूरी है। तो आप इसको जेंडर इश्यूज से जोड़कर और बच्चों के इश्यूज से जोड़कर आप इसको पढ़ सकते हैं। ये आपके सोशल इश्यूज में कवर होगा। ठीक है, ये सोशल इश्यूज के लिए, क्योंकि महिलाओं का कुपोषण भी एक सामाजिक मुद्दा है, तो उसमें ये सेक्शन कवर होता है। ये आपके काम की न्यूज़ हो गई। ठीक, अब ये लिखा है भारत में अगले वर्ष तक खुलेगा फैशन म्यूजियम, ठीक है। तो ये थोड़ा सा ये ना Mains की दृष्टि से इंपॉर्टेंट नहीं है। हाँ, प्रीलिम्स की दृष्टि से अगर कोई एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए कि भाई फैशन म्यूजियम कहाँ खोला जा रहा है, तो ये इस दृष्टि से इंपॉर्टेंट है, इसको आप थोड़ा सा पढ़ सकते हो, बाकी इसमें इतना कुछ काम का नहीं है। अब आगे अगर आप देखें, अब जैसे कुछ मूवीज से रिलेटेड है, क्या होगा रणवीर दीपिका, क्या होगा रणवीर दीपिका और रणवीर की फिल्म का, तो आप ये है ना न्यूज़ हमारे कोई काम की नहीं है, इसे आप छोड़ सकते हैं पढ़ते वक्त, ठीक है। जैसे मूवी से रिलेटेड और भी न्यूज़ है तो आप इनको छोड़ सकते हैं, ठीक है। अब आप देख सकते हैं और न्यूज़ है इसके अंदर, 3.6 अरब वर्ष पुराना है बुंदेलखंड का पत्थर, तो ये आपका काम की चीज़ है, ठीक है, क्योंकि ये हमारे ज्योग्राफी से जुड़ा हुआ है। इस न्यूज़ को आप पढ़ सकते हैं क्योंकि ये हमारे सिलेबस का पार्ट भी है, क्योंकि आप ज्योग्राफी में सिलेबस में जाएंगे तो भारत की भूगर्भिक संरचना भी एक टॉपिक दिया हुआ है, जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर, जिसमें आप आर्कियन चट्टाने, बुंदेलखंड की चट्टाने, धारवाड़ की चट्टाने, ये सब पढ़ते हैं, तो उसके दृष्टि से ये हमारी न्यूज़ काम की हो गई, तो आप इस न्यूज़ को पढ़ सकते हैं, ठीक है। इस न्यूज़ में जो भी काम का पॉइंट लिखे उसे आप अपनी डायरी के अंदर जो भी आपने नोट्स बनाए उसमें नोट कर सकते हैं। अब हम newspaper के अंदर जो सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन में आता है sports का पेज। अब sports का पेज ज़्यादातर स्टूडेंट्स छोड़ देते हैं, जो बहुत बड़ी गलती करते हैं। newspaper पढ़ते वक्त आपको sports का पेज पढ़ना ज़रूर चाहिए, क्योंकि एक रुचि का भी विषय होता है, क्योंकि हम सब कोई ना कोई गेम खेलते रहते हैं, और sports पेज जो है जो काफ़ी करंट एग्जाम में आता है, चाहे आपके UPSC का एग्ज़ाम हो, चाहे आपके PCS में जो स्टेट PCS के एग्ज़ाम होते हैं उसमें भी काफ़ी sports से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसके अलावा UPSC के अदर एग्ज़ाम हैं, जैसे CDS हुआ, ND हुआ, असिस्टेंट कमांडेंट CPF वाला एग्ज़ाम हुआ, SSC वाले एग्ज़ाम हुए, बैंक के एग्ज़ाम हुए, उन सब में करंट पूछा जाता है, तो उसमें sports के क्वेश्चन काफ़ी आते हैं। तो sports का जो पेज है वो डेली पढ़ना चाहिए, क्योंकि sports का एक और चीज़ है sports के पेज के साथ, अगर आप इसको नहीं पढ़ोगे रोजाना तो एक दिन आप सोचते हो एग्जाम से पहले कि मैं कोई करंट मैगजीन से sports तैयार कर लूँ, तो नहीं हो पाएगा, क्योंकि sports काफ़ी डाइवर्सिटी होती है, sports में कई गेम्स होते हैं, वो आप तभी तैयार कर सकते हो आप डेली newspaper में उस sports के पेज को डेली पढ़ रहे हो। अब जैसे कि ये sports है newspaper में, ठीक है, इसमें कुछ न्यूज़ दी हुई है। देखो sports में भी सारी न्यूज़ भी हमारे काम की नहीं होती, अब उसमें भी हमें फ़र्क करना है कि कौन सी न्यूज़ हमारे काम की, कौन सी न्यूज़ नहीं। देखो sports से रिलेटेड कई क्वेश्चन आते हैं, जैसे पर्सनैलिटी से रिलेटेड आ जाते हैं, जैसे किसी खिलाड़ी का नाम दे दिया, अब ये पूछा जाता है कि ये खिलाड़ी किस खेल से क्षेत्र से संबंधित है, ठीक है। जैसे मान लो मैचिंग वाला क्वेश्चन आ गया कि खेल दे दिया एक तरफ और एक तरफ sports मैन दे दिया या sports वुमन जो भी है, खिलाड़ी और खेल, अब उनका मैचिंग कीजिए। तब आपको तभी पता होगा जब आपने newspaper पढ़ा होगा ढंग से, और वो जो मैचिंग करवाता है ना खिलाड़ी और खेल का, वो उन्हीं का मैचिंग, खिलाड़ियों का मैचिंग कराता है जो अपने क्षेत्र में प्रसिद्ध रहते हैं। तो अगर आप डेली newspaper पढ़ रहे हैं तो उस खेल से खिलाड़ी से आप परिचित होंगे। जैसे कि रहाणे के दम पर इंडिया सी बना चैंपियन। तो इंडिया में इसमें 2-3 टीमें भाग ले रही थी इंडिया के, इंडिया ए ले रही होगी, इंडिया बी ले रही होगी, इंडिया सी। तो इंडिया सी ने किसको हराया, इसमें लिखा हुआ है फाइनल में इंडिया बी को 29 रनों से हटाकर इंडिया सी ने देवधर ट्रॉफी का खिताब जीता, ठीक है। तो इंडिया सी, अब क्वेश्चन आएगा एग्जाम में कि देवधर ट्रॉफी का चैंपियन कौन है इस वर्ष का, यानी 2018 का चैंपियन कौन है। तो आपने जो पढ़ा इसको आपने डायरी में नोट कर लिया, और इसको द्वारा आपने जो पढ़ा था उसको डायरी का जब आपने नोट्स रिवाइज कर लिया तो एग्जाम में जैसे ही क्वेश्चन आया आपने वो क्लिक कर दिया। अब किसके दम पर जीता, आंजी के रहाणे के दम पर। तो आंजी के रहाणे इसमें क्या रहे, मैन ऑफ the match, ठीक है। तो आपने वो नोट कर लिया। तो एग्जाम में इस तरह के क्वेश्चन आपके newspaper से ही तैयार हो जाते हैं। अब जैसे कि इसमें एक न्यूज़ है, रेफरी ब्रॉड ने पूरे किए 300 वनडे मैच, ठीक है। अब इंग्लैंड के पूर्व बल्लेबाज क्रिस ब्रॉड, ठीक है, अब ये पहले पूर्व बल्लेबाज थे, अब आजकल रेफरी का काम कर रहे हैं, ठीक है। तो रेफरी का काम तो एग्जाम में क्वेश्चन इस तरह से आ सकता है कि क्रिस ब्रॉड जो हाल ही में 300 वनडे में इन्होंने रेफरी का काम किया, कंप्लीट किया, ये किस देश के हैं मूलतः। तो इस चीज़ से ऐसे क्वेश्चन तैयार हो जाते हैं। अब आपको क्रिकेट ही क्रिकेट नहीं देखना, क्रिकेट के अलावा भी अदर sports भी देखने हैं, क्योंकि हमारे ज़्यादातर हम इंडियंस के साथ क्या है, हमें क्रिकेट लोकप्रिय है तो हम क्रिकेट की न्यूज़ ज़्यादा देखते हैं। क्रिकेट, जबकि एग्जाम में क्रिकेट से ज़्यादा अदर गेम्स की न्यूज़ पूछी जाती है, जैसे बैडमिंटन हुआ, फुटबॉल हुआ, गोल्फ हुआ, हॉकी हुआ, एथलेटिक्स हुए। तो इन गेम्स पे भी आपको फोकस करना है। और ये एक दिन में नहीं होगा इंटरेस्ट क्रिएट, आप धीरे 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 जब अख़बार पढ़ोगे तो ये आपका धीरे धीरे इंटरेस्ट क्रिएट होगा, ठीक है। अब जैसे कि हम इसमें और अदर गेम्स देखें तो इस कोई ज़्यादा अदर गेम्स दिए नहीं हुए हैं, सिर्फ क्रिकेट ही क्रिकेट की ज़्यादातर न्यूज़ है, ठीक है। अब जैसे हाँ, एक फुटबॉल की न्यूज़ है, ठीक, आज दिखेगा एल क्लासिको मुकाबले का रोमांच, ठीक है। अब ये फुटबॉल की जो क्लब है, आपको आप देखना वर्ष 2009 का सिविल सेवा का पेपर देखना, उसमें फुटबॉल क्लब का मैचिंग करवाया हुआ है कि ये फुटबॉल क्लब कौन कौन से देश का है। तो इसमें फुटबॉल क्लब दिए हुए हैं वर्ल्ड के, जैसे बार्सिलोना, ठीक है, ईस्टर्न मिलान, ठीक है, मैनचेस्टर यूनाइटेड जैसे फुटबॉल के क्लब के नाम आपने सुने होंगे, रियल मैड्रिड। तो ये सारे फुटबॉल क्लबों का आपको एक नाम पता होना चाहिए थोड़ा थोड़ा, मोस्ट जो वर्ल्ड फेमस फुटबॉल क्लब है उनके नाम पता होना चाहिए। ये UPSC में वर्ष 2009 में इस तरह का क्वेश्चन आया हुआ है, तो भविष्य में भी ये क्वेश्चन आ सकता है, क्योंकि प्रीलिम्स में हमारा एक एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होता है। जिस तरह से कंपटीशन टफ होता जा रहा है, जिस तरह से पेपर टफ होते जा रहे हैं, तो हमारा एक एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हो रहा है। तो इस हमें एग्जाम में पास होने के लिए सभी क्षेत्रों में मास्टरी करनी होगी। तो हमारे जो ये फुटबॉल से रिलेटेड जैसे फुटबॉल क्लब दिया है, जैसे एल क्लासिको मुकाबले का रोमांच, तो इसमें कई फुटबॉल क्लब दिए हैं। देखिए, क्लब फुटबॉल के सबसे बड़े रोमांच एल क्लासिको में रविवार को बार्सिलोना और रियल मैड्रिड की टीमें भिड़ने जा रही है।
अब ठीक है, बार्सिलोना और रियल मैड्रिड है, तो आपको ये पता होना चाहिए बार्सिलोना किस कंट्री का फुटबॉल क्लब है, रियल मैड्रिड किस कंट्री का फुटबॉल क्लब है। फिर दूसरा, अब आपको ये देखना है कि इन जो ये फुटबॉल क्लब के जो खिलाड़ी है ना, कौन कौन है। अब इसमें लिखा है हालांकि बार्सिलोना के स्टार स्ट्राइकर लियोनेल मेसी और रियल के पूर्व स्ट्राइकर क्रिस्टियानो रोनाल्डो को अनुपस्थिति इस मुकाबले को उत्साह को कम कर देती थी। ठीक है, तो इसमें लिखा है बार्सिलोना के स्टार स्ट्राइकर लियोन मेसी, यानी इसका पता चल रहा है हमें कि लियोन मेसी जो अर्जेंटीना के फुटबॉल प्लेयर हैं वो रियल मैड्रिड के लिए, वो सॉरी बार्सिलोना के लिए भी खेलते हैं। तो एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि लियोन मेसी जो अर्जेंटीना के फुटबॉल खिलाड़ी है किस फुटबॉल क्लब के लिए खेलते हैं। ठीक है, अब इसमें एक और लाइन लिखी हुई है, क्रिस्टियानो रोनाल्डो किसके हैं, पूर्व स्ट्राइकर रियल मैड्रिड के। तो रियल मैड्रिड के पूर्व स्ट्राइकर, इसका मतलब वो अब रियल मैड्रिड के लिए नहीं खेल रहे हैं, रियल मैड्रिड के लिए नहीं खेल रहे हैं। तो रियल मैड्रिड के लिए नहीं खेल रहे तो इसका मतलब कोई ना कोई क्लब के लिए तो अब खेल रहे होंगे वो। ठीक है, तो उस क्लब का आप सर्च करो कि अब वो किस क्लब के लिए खेल रहे हैं। तो इस तरह से आपका ये sports का। अब जैसे ही बैडमिंटन का, सिंधु और श्रीकांत फ्रेंच ओपन से बाहर। ठीक है, अब आपको दो चीज़ें पता चली कि पीवी सिंधु और के श्रीकांत, तो ये किस गेम के खिलाड़ी हैं, बैडमिंटन के। अब ये बाहर हुए फ्रेंच ओपन से, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या था कि किस गेम से रिलेटेड है। अब इस गेम से बाहर हो गए तो इस गेम से कोई इंपॉर्टेंट है ही नहीं। अगर इन्होंने कोई टूर्नामेंट जीता होता, कोई गेम जीता होता तो वो इंपॉर्टेंट हो जाता कि हाल ही में पीवी सिंधु ने कौन सा टूर्नामेंट जीता, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता। अब देखो, अब जोहरी मामले में चौधरी ने सीईओ को घेरा, ये इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो आप देख सकते हो जोहरी कौन है, राहुल जोहरी, बीसीसीआई के सीईओ है राहुल जोहरी। ठीक है, बीसीसीआई क्या है, बीसीसीआई हमारे क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड की अथॉरिटी है। ठीक है, उसके सीईओ कौन है, राहुल जोहरी। तो ये आपका ये काम का क्वेश्चन था। ठीक है, ने किसको घेरा, बोर्ड के कार्यवाहक सचिव अमिताभ चौधरी। तो हमारे बीसीसीआई का बोर्ड का कार्यवाहक सचिव कौन है, अमिताभ चौधरी। बस इतना ध्यान रखना है, बाकी ये चीज़ नहीं देना घेरा किसको क्या घेरा, हमें बस ये दो चीज लाइन मिल गई कि उसका चेयरमैन को, वो सीईओ कौन है बीसीसीआई का और उसका सचिव कौन है, बस ये हमारे काम की न्यूज़ थी। तो सबसे इंपॉर्टेंट मैंने बताया फ्रंट, लास्ट, sports. अब इसके बाद हम जो newspaper के अंदर, किसी भी newspaper में, dainik jagran में नहीं, किसी भी newspaper में ये सब चीज़ें कॉमन होती है, पेज, फ्रंट, लास्ट, sports. उसके अलावा अब हम आएंगे आईआर वाले सेक्शन पे, इंटरनेशनल रिलेशन, जो सब newspaper में होता है एक पेज, सारे हिंदी newspaper हो या इंग्लिश पेपर हो, उन सब में कॉमन होती है चीज़ें। ये नहीं कि जो इसमें dainik jagran में जो jansatta में नहीं होगी, सब में कॉमन होती है ये पेज। ठीक है, तो हमें मैं आपको एक एग्जाम्पल लिया मैंने अख़बार का, मैं बता रहा हूँ कि हमें एक अख़बार में क्या क्या पढ़ना है। ठीक है, अब है IR, international relation. अब इंटरनेशनल रिलेशन में बहुत सारी न्यूज़ दी होती है कई बार अख़बार के अंदर। अब हमें ये देखना है कि इतनी सारी न्यूज़ हम कैसे पढ़ें, तो इसमें हमें क्या करना है, हमें काम काम की न्यूज़ें सेलेक्ट करनी है जो हमारे काम की है। अब जैसे अगले माह होगी भारत और चीन की 21वीं सीमा वार्ता, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमारे चीन के साथ जो संबंध है वो तनावपूर्ण संबंध है, ठीक है। तो उसमें जो भी गतिविधि हो रही है, जो भी संबंधों में गतिविधि हो रही है, कोई बातचीत हो रही है या हम कोई सीमा पे निर्माण कार्य कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं चीन द्वारा किया जा रहा है, वो सारी गतिविधियाँ इंपॉर्टेंट है। तो इसमें जो बातचीत होगी तो उसमें कुछ निष्कर्ष निकलेंगे बातचीत के, तो वो सब अगली न्यूज़ में आएंगे। तो ये इंपॉर्टेंट है कि भारत की तरफ से किसने भाग लिया, चीन की तरफ से किसने भाग लिया। अब इसमें लिखा है अगले महीने चीन में भारत और चीन के 21वें दौरे की, यानी 20 दौरे की वार्ता पहले हो चुकी है, अब 21वें की होगी। इस वार्ता में भारतीय पक्ष का नेतृत्व राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल करेंगे। तो यहाँ एक क्वेश्चन हमें एक करंट का क्वेश्चन भी मिल गया कि भारत का राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है, अजीत डोभाल, ठीक है। ये हमारा एक क्वेश्चन भी तैयार हो गया। और चीन की ओर से स्टेट काउंसलर और विदेश मंत्री वांग यी करेंगे। तो चीन के विदेश मंत्री का नाम हमें पता चल गया, क्या नाम है, वांग यी, ठीक है। ये हमारे दो क्वेश्चन करंट के तैयार हो गए। दोनों और देश के अधिकारियों ने माना कि 2 दशकों से सीमा विवाद का समाधान नहीं हो पाया। तो ये बातचीत किस पे हो रही है, सीमा विवाद के समाधान के लिए, जो हमारे 20 सालों से जो बातचीत चल रही है उसके समस्या के समाधान के लिए बात हो रही है। 20वें दौरे की वार्ता में काफ़ी प्रयास किया गया था इसमें सीमा पर शांति और तनाव करने की दिशा में तंत्र किया था। जो पिछली जो बातचीत हुई थी 20वें दौरे की भारतीय बातचीत, उसमें जो अंतर्राष्ट्रीय बॉर्डर है भारत और चीन के बीच, उसके लिए शांति और तनाव को कम करने के लिए प्रयास किया गया। तो इसमें यह भी बता दिया न्यूज़ में कि पिछली जो वार्ता में क्या क्या प्रगति हुई और इस वार्ता के एजेंडे क्या है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट हुआ। अब दूसरा है अमेरिका में फायरिंग, 8 की मौत, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, क्योंकि ये इस तरह की छोटी मोटी घटनाएं हर देश में होती रहती है, तो इसको हमें ज़्यादा देखना नहीं, ठीक। अब है खगोशी के हत्यारों पर सऊदी अरब में चलेगा मुकदमा, ये इंपॉर्टेंट है। खगोशी क्या थे? सऊदी अरब के एक पत्रकार थे जो तुर्की में रहते थे, जो सऊदी सरकार के आलोचक भी थे। उनकी जो तुर्की में सऊदी अरब की जो एम्बेसी थी उसमें उनकी हत्या कर दी गई। तो ये एक काफ़ी बड़ा इस वक्त मुद्दा बन रहा है, इंटरनेशनल मुद्दा, जिस पे सऊदी अरब काफ़ी दबाव में है, उसे रोज़ाना अपनी नई नई सफाई पेश करनी पड़ रही है। तो ये न्यूज़ आपकी करंट की दृष्टि से Mains में भी और प्रीलिम्स में भी बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इस पर न्यूज़ पे नज़र बनाए रखें, ठीक है। तो आपसे पूछा जा सकता है कि जो हाल ही में जिन पत्रकार की हत्या हुई उनका नाम क्या था, किन देश में उनकी हत्या हुई, किस देश पे उसका आरोपी बनाया गया है, किस देश को, तो इस तरह के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। अब इसमें एक और चीज़ है, अब इसमें है ना न्यूज़ के अंदर दिया हुआ है अमेरिका के रक्षा मंत्री जिम मैटिस, ठीक है। तो आपको एक क्वेश्चन और मिल गया, अमेरिका के रक्षा मंत्री कौन है, जिम मैटिस, ठीक है। ये चीज़ में अमेरिका ऐसा देश है, उसका विदेश मंत्री, उसके गृह मंत्री, उसके वित्त मंत्री, वहाँ के राष्ट्रपति, ठीक है, वो सब, और वहाँ की जो CIA खुफिया एजेंसी है, वहाँ की जो FBI खुफिया एजेंसी है, उनके जो भी प्रमुख हैं वो सारे इंपॉर्टेंट है। क्योंकि UPSC के आप प्रीवियस ईयर के पेपर देखोगे या अदर PCS के एग्जाम्स के पेपर देखोगे तो वहाँ पे काफ़ी इन चीज़ों पे क्वेश्चन पूछे गए हैं। FBI का प्रमुख कौन है, CIA का प्रमुख है। तो ये जो बड़े कंट्रीज़ हैं जिनका अंतर्राष्ट्रीय राजनीति और अर्थव्यवस्था में बड़ा स्थान है, तो उन देशों के जो बड़े बड़े जो पदों पे लोग बैठे हुए हैं उनके बारे में हमें जानकारी होना ज़रूरी है। जैसे America, Russia, China, Britain, France, Germany, इन जो 8-9 देश हैं उनके बारे में हमें जानकारी। और हमारे पड़ोस में जो कंट्रीज़ हैं उनके जो प्रमुख पदों पर बैठे हुए हैं, वैसे वर्ल्ड में बहुत सारे देश हैं, हम हर देश के प्रमुख के बारे में जानकारी प्राप्त नहीं कर सकते, लेकिन जो मोस्ट मोस्ट कंट्री है उनके बारे में कर सकते हैं। जैसे इंडिया के पड़ोसी कंट्री जो 7-8 देश हैं उनके बारे में। उसके अलावा जैसे यूरोप में कुछ बड़े बड़े, हर महाद्वीप में कुछ बड़े बड़े कंट्रीज़ होते हैं, जैसे अमेरिका में अमेरिका, कनाडा, ऐसे साउथ अमेरिका में जाओगे तो आप ब्राज़ील है, अर्जेंटीना है, ऐसे अफ्रीका में जाओगे तो दक्षिण अफ्रीका है, नाइजीरिया है। उसके अलावा आप अदर कंट्रीज़ में देखेंगे तो लीबिया है, मिस्र है। तो इन 2-4 देशों के बारे में अफ्रीका में, ऐसे ऑस्ट्रेलिया के बारे में, ऐसे ही साउथ ईस्ट एशिया है जिसमें इंडोनेशिया है, बर्मा है, वियतनाम है, ऐसे ही चीन के बारे में, जापान के बारे में, साउथ कोरिया के बारे में, तो 15-20 देश है उनके प्रमुखों के बारे में आपको पता होना चाहिए कि कौन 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 से पद पर बैठा हुआ है, वहाँ की सुरक्षा एजेंसी। अब जैसे कोई बार सुरक्षा एजेंसी का जिक्र आ जाता है तो आपको ये पता होना चाहिए ये सुरक्षा एजेंसी कहाँ की है। अब जैसे 5 फिलिस्तीनियों की मौत पर इसराइल पर दागे गए रॉकेट। चूँकि इसराइल और फिलिस्तीन के बीच लगातार तनाव बना रहता है तो वहाँ इस तरह की घटनाएं होती रहती हैं, तो इसको आप हल्का सा देख सकते हैं, इतना इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है लेकिन इसको आप हल्का सा देख सकते हैं। अब सीरिया से 3 गुना ज़्यादा खतरनाक है पाकिस्तान। अब इसकी एक रिपोर्ट आई है, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की एक रिपोर्ट है, तो आपने इस रिपोर्ट को ये पढ़ना इंपॉर्टेंट है क्योंकि चूँकि हमारे पाकिस्तान से रिलेशन अच्छे नहीं है और पाकिस्तान द्वारा प्रायोजित आतंकवाद से हम पीड़ित हैं, तो हम जब ऐसे भारत और पाकिस्तान संबंधों पर अगर कोई क्वेश्चन आ जाता है इंटरनेशनल रिलेशन का Mains में, तो आप इस रिपोर्ट का हवाला दे सकते हैं कि पाकिस्तान के आतंकवाद को विश्व ने भी, जो विश्व के अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएं हैं, विश्वविद्यालय, उन्होंने भी खतरनाक बताया और इससे हम पीड़ित हैं। अब विश्व भी मान रहा है कि पाकिस्तान का आतंकवाद विश्व के लिए खतरनाक है, तो हम इस रिपोर्ट का हवाला दे सकते हैं। ठीक है, ये इतना ही इम्पोर्टेंट है इसमें। ठीक है, इसमें एक और चीज़ है कि कुछ आतंकवादी संगठनों के नाम दिए हुए हैं, तो उन आतंकवादी संगठनों को आपको एक बार देख लेना चाहिए कि ये आतंकवादी संगठन कहाँ, किस देश में स्थित है, क्योंकि UPSC के फेमस क्वेश्चन है, UPSC हमेशा पूछता रहा है कि आतंकवादी संगठन है किस देश का है। इस तरह से आप देखोगे 2009, 10, 11, 12 के अगर पेपर देखोगे तो उसमें इस तरह के क्वेश्चन अक्सर पूछे गए हैं, लगातार पूछे गए हैं।
तो हो सकता है कि आने वाले ही साल जो अब prelims का आ रहा है तो इस तरह का कोई क्वेश्चन आ जाए। तो विश्व में जितने भी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, ज़रूरी नहीं इंडिया के, जैसे अफ्रीका में कोई टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है या फिर साउथ ईस्ट एशिया में कोई टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, पाकिस्तान में, अफगानिस्तान में है, तो ये जितने भी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है आप उसका एक लिस्ट बना सकते हैं, नेट से सर्च करके भी बना सकते हैं, तो इसको आप तैयार कर सकते हैं। उसके अलावा अब देखो एक क्वेश्चन, इसमें एक न्यूज़ है, यूतू तूफान से तबाह उत्तरी मरियाना में आपातकाल घोषित। अब सबसे इंपॉर्टेंट है ये यूतू तूफान है कोई और उत्तरी मरियाना। अब उत्तरी मरियाना द्वीप, सबसे पहली बात है कि उत्तरी मरियाना द्वीप ये किस देश के अंतर्गत है, तो इसमें लिखा है कि अमेरिका के इन द्वीप, यानी अमेरिका मतलब नॉर्थ अमेरिका, मतलब यूएसए, तो यूएसए की कोई द्वीप है उत्तरी मरियाना द्वीप, ठीक है, वहाँ पे ये तूफान आया। तो एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि जो ये मरियाना, उत्तरी मरियाना आइलैंड है ये किस देश का पार्ट है जहाँ हाल ही में यूतू तूफान आया, तो इसमें संयुक्त राज्य अमेरिका। इसमें लिखा है ना, इस आपदा को आपातकाल घोषित करने के राज्य के गवर्नर रोल्फ टेरेस के अनुरोध को राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने स्वीकार कर लिया। It's mean संयुक्त राज्य अमेरिका का है ये द्वीप, ठीक है। अब ये देखना है कि यहाँ पे कौन सा तूफान आया, यूतू तूफान। UPSC में क्वेश्चन आया हुआ है कि कुछ नाम दिए हुए हैं, उसमें से पूछ रहा है UPSC कि इनमें से कौन से तूफान के नाम है, इस तरह का क्वेश्चन आया हुआ है। तो आपको ये तूफानों के नाम पता होना चाहिए, ठीक है। अब ये आपकी अखबार में काम काम की न्यूज़ थी, ठीक। अब अगले आ जाइए, अब ये जो बिजनेस का पेज है, एक बिजनेस मतलब अर्थव्यवस्था, अर्थव्यवस्था से रिलेटेड कोई एक पेज है, किसी भी newspaper में होता है, सभी newspaper चाहे वो हिंदी हो या इंग्लिश हो, सभी newspaper में बिजनेस का पेज होता है। जैसे कई में हो सकता है वो अर्थव्यवस्था के रूप में लिखा हो, कहीं में हो सकता है वो बिजनेस के रूप में लिखा हो, और कहीं वो आर्थिकी रूप में लिखा होता है, ठीक है। जिसका फाइनेंस यानी पैसे से संबंध है वो अर्थव्यवस्था। अब मोबाइल कांग्रेस से 40 अरब निवेश, इसमें एक क्वेश्चन है, मतलब न्यूज़ है, 200 स्टार्टअप कंपनियों का प्रदर्शन लाजवाब, एक साथ लॉन्च हुए 250 ऐप, 2 वर्षों में बन गया है बार्सिलोना की टक्कर का आयोजन। अब यहाँ पे हमारे कोई देश के अंदर इंडियन मोबाइल कांग्रेस हुई, तो इस प्रश्न है कि इंडियन मोबाइल जो कांग्रेस हुई थी ये कहाँ पर हुई, पहली बात तो। फिर दिन के आयोजन से देश में डिजिटल दूरसंचार क्षेत्र में 4000 करोड़ रुपए से अधिक का निवेश हासिल करने का काम रहा। तो ये जो इंडियन मोबाइल जो कांग्रेस हुई, इससे हमें क्या मिला, निवेश मिला 4000 करोड़ रुपए का, ठीक है। तो ये हमारे इंपॉर्टेंट है, ये न्यूज़ Mains की दृष्टि से इम्पोर्टेंट है, Mains के सिलेबस में। जैसे अगर इन्वेस्टमेंट पे कोई क्वेश्चन आ जाए कि भारत सरकार भारत में निवेश को बढ़ावा देने के लिए क्या प्रयास कर रही है, ठीक है, क्वेश्चन ऐसा आ जाए तो आप ये है ना इस कॉन्फ्रेंस का हवाला दे सकते हो। एक तो कि सरकार द्वारा निम्न प्रयास किए जा रहे हैं, हाल ही में सरकार ने इंडियन मोबाइल कांग्रेस का आयोजन किया जिसके द्वारा हमें 4000 करोड़ का निवेश प्राप्त हुआ, ठीक है। तो आपने एक पॉइंट डाल दिया, तो ये आपके Mains के आंसर को इफेक्टिव बना दिया। अब अगर इसी बिजनेस पेज में हम अगली न्यूज़ देखें तो इसमें एक न्यूज़ है, ओडिशा के धामरा में चाय पार्क के विकास की प्रक्रिया शुरू। ठीक है, तो ये सबसे पहली बात है कि धामरा है क्या। उड़ीसा में धामरा एक बंदरगाह है जिसे धमरा भी बोलते हैं, कई जगह धामरा भी बोलते हैं। तो एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि धमरा बंदरगाह किस राज्य में स्थित है। ठीक है, अब यहाँ पे टी बोर्ड ने यहाँ पे एक क्या है, चाय पार्क बनाया जा रहा है। ठीक है, तो आपको ये देखना है कि अभी ये धमरा इसलिए भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर गहीर माता बीच जो ऑलिव रिडले टर्टल्स है, आपने सुना होगा, जो संकटग्रस्त प्रजाति है, उसके आसपास पाई जाती है, तो इसलिए भी इम्पोर्टेंट है। तो आप ये धमरा बंदरगाह को अच्छे से देख लेना है। एटलस में देखिए धामरा बंदरगाह इन्होंने उड़ीसा में उल्लेख किया, तो आप देखिए उड़ीसा में कहाँ स्थित है ये, आप उसकी लोकेशन देखिए। इससे क्या होगा, धीरे धीरे आपका ज्योग्राफी भी तैयार होगा न्यूज़ पढ़ते वक्त। ठीक है, अब यहाँ पे चाय पार्क, तो आपने चाय पार्क वाली न्यू खोला जा रहा है यहाँ पे, तो आपने उसको नोट कर लिया। अब इस चाय पार्क के क्या फ़ायदे होंगे, तो आप इस न्यूज़ को डिटेल में पढ़ेंगे तो आपको वो चीज़ें मिल जाएंगी। ठीक है, बस इसमें जो काम की चीज़ थी वो ये थी कि धमरा बंदरगाह कहाँ स्थित है, तो उसमें आपने लिखा उड़ीसा में, और वहाँ पे क्या खोला जा रहा है, चाय पार्क। ठीक है, अब आगे है, देश में सबसे तेज रफ्तार टेक फर्मों में है मोजलिक्स शीर्ष पर है। तो ये थोड़ा सा करंट की न्यूज़ बन जाती है कि नोएडा की business to business e commerce company Mojlix देश की सबसे तेज रफ्तार टेक्नोलॉजी कंपनी बनकर उभरी है। इस स्टार्टअप कंपनी ने देश के प्रमुख उद्योगपति रतन टाटा के अलावा IFC और SL जैसे निवेशकों ने निवेश किया है। तो आप बता सकते हैं, अब आ सकता है मोजालिक्स किस क्षेत्र से रिलेटेड कंपनी है, क्योंकि ये देश में तेज़ी से उभर रही है, तेज़ी से टेक कंपनी, टेक, तो इसमें ये पूछा जा सकता है कि किस क्षेत्र से रिलेटेड कंपनी है। ठीक है, और इसमें है बिदकने लगी है रिन्यूएबल ऊर्जा परियोजना से कंपनी। रिन्यूएबल एनर्जी मतलब नवीनीकरण ऊर्जा, जैसे विंड एनर्जी, सोलर एनर्जी। अब बिदकने लगी है मतलब दूर जाने लगी है कंपनियां इस एनर्जी सेक्टर से। जो इंडिया में जो कंपनी आ रही थी इस एनर्जी सेक्टर में इन्वेस्ट करने के लिए, वो क्यों दूर जा रही है, तो वो इसका न्यूज़ में उल्लेख है। जब आपका Mains में क्वेश्चन है रिन्यूएबल एनर्जी, नवीकरणीय ऊर्जा, ऊर्जा सेक्शन है पेपर थर्ड के अंदर, तो उसमें और एनवायरनमेंट का भी पार्ट है नवीनीकरण ऊर्जा, इकोनॉमिक्स का भी पार्ट है ऊर्जा सेक्शन के अंतर्गत। तो ये आपकी ऊर्जा की दृष्टि से ऊर्जा जो टॉपिक दिया हुआ है जीएस पेपर थर्ड में, इकोनॉमिक्स और एनवायरनमेंट, उसकी दृष्टि से इंपॉर्टेंट है। अब इसमें दिया होगा कि क्यों जा रही हैं कंपनियां, तो जब आपका Mains का क्वेश्चन आए कि भारत में नवीकरणीय ऊर्जा की संभावना बताइए और भारत सरकार द्वारा क्या प्रयास किए जा रहे हैं और उस क्षेत्र में क्या क्या बाधाएं हैं, तो आप उस कुछ बाधाओं का जिक्र इसमें किया हुआ है, तो उन बाधाओं को आप नोट कर सकते हैं और वहाँ एग्जाम में उन अपने नोट्स में जो आपने नोट किया उसको आप एग्जाम में लिख सकते हैं। ठीक है, अब ये हो गया हमारा बिजनेस का पेज। अब इसके बाद आगे बढ़े तो हम आ जाते हैं, सीधे पहुंचते हैं आर्टिकल पे। ठीक है, अब आर्टिकल में आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है आर्टिकल में किसी भी newspaper में कि हमारे सिलेबस से कौन कौन सी चीज़ें टच है। जैसे कोई महिलाओं से जुड़ा मुद्दा अगर कोई आर्टिकल है तो वो हमारे सोशल इश्यू का पार्ट हो जाएगा।
अब जैसे कोई अगर कोई हमारी जो देश की संस्था है उससे जुड़ा आर्टिकल है तो हमारे सिलेबस का पार्ट बन जाएगा। लेकिन जो पॉलिटिकल न्यूज़ होती है किसी भी newspaper में, चाहे वो dainik jagran हो, चाहे वो jansatta हो, चाहे वो दैनिक भास्कर हो, चाहे नवभारत टाइम्स हो, चाहे वो हिन्दू क्यों ना हो, अगर किसी में पॉलिटिकल न्यूज़ है उसको मेरे हिसाब से UPSC में हमारे वो काम की नहीं होती, उसे पढ़ने से बचना चाहिए, क्योंकि टाइम भी वेस्ट होता है और कई बार कई newspaper बायस्ड हो जाते हैं, किसी एक पार्टी के पक्ष में झुके दिखाई देते हैं, वो हमारे कहीं ना कहीं हमारी सोच को विकृत भी करती है, तो उस चीज़ को पढ़ने से बचना चाहिए। बाकी जो हमारे सिलेबस में देखिए, अब जैसे इसमें है dainik jagran में ये दिया हुआ है सीबीआई की साख बचाने को चुनौती, ठीक है। अब सीबीआई क्या है? सीबीआई हमारी इंटरनल और बाहरी सुरक्षा और आंतरिक सुरक्षा दोनों, मतलब आंतरिक सुरक्षा से जुड़ी हुई एजेंसी है सीबीआई, जो हमारे आंतरिक सुरक्षा से मुद्दे और जो जिस तरह के जो भी अपराध होते हैं उस पर नज़र रखती है और उसको दूर करने में भूमिका निभाती है। अब सीबीआई में कुछ दिनों पहले भ्रष्टाचार की कुछ न्यूज़ आई, तो उससे रिलेटेड ये आर्टिकल है, तो ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इस आर्टिकल को आप पढ़ सकते हैं। अब जैसे अज्ञानता की चुनौती से जूझती संस्कृति, ठीक है। अब केरल के सबरीमाला मंदिर में 10 से 50 वर्ष की महिलाओं के प्रवेश की पाबंदी थी। सुप्रीम कोर्ट ने इस मंदिर में आयु वर्ग की महिलाओं को प्रवेश की अनुमति दी है, लेकिन समस्या कायम है। इस बीच एक महिला केंद्रीय मंत्री के संबंधित बयान के भावों को समझने की और कुछ खास उम्र की महिलाओं को खास शारीरिक तौर पर जाने की सांस्कृतिक नजरिए से देखने की दरकार। इस न्यूज़ को आप पढ़ सकते हैं, क्योंकि इसमें महिलाओं को रोकने के लिए, अब इसमें है ना सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आया कि महिलाओं को प्रवेश दे दिया जाए, तो इसमें है ना एक जो विचारक है उन्होंने एक आर्टिकल लिखा है कि भाई महिलाओं को क्यों जाना चाहिए या क्यों नहीं जाना चाहिए, जिस पे इस पर डिबेट है। तो ये डिबेट आर्टिकल है, तो ये Mains में आ सकता है, तो आप इसे देख सकते हो, क्योंकि इसमें किसी पे कोई ब्लेम नहीं किया जा रहा, इस सुप्रीम कोर्ट के निर्णय का विश्लेषण किया जा रहा है, तो आप इसको पढ़ सकते हैं। ये मुख्य परीक्षा की दृष्टि से जेंडर इश्यूज से रिलेटेड है। जो अपने फ्रंट पेज पे अमित शाह वाली जो न्यूज़ थी सबरीमाला मंदिर पे, वो हमारे काम की नहीं है, क्योंकि वो एक आरोप प्रत्यारोप वाली राजनीति का है, वो हमारे काम की नहीं है। लेकिन इसमें एक जो विचारक हैं वो अपने विचार रख रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के उस पर डिसीजन पे, तो इसको हम पढ़ सकते हैं, क्योंकि हमारे जेंडर इशू जो हमारा सोशल इश्यूज का पार्ट है वहाँ पे काम आएगा। अब ध्वनि प्रदूषण भी फैलाते हैं पटाखे, ठीक है। अब ये पॉल्यूशन से रिलेटेड एक आर्टिकल है, तो इसको हम पढ़ सकते हैं क्योंकि हमारे एनवायरनमेंट का इशू है, राइट। अब आगे चलते हैं, धर्मनिरपेक्ष खर्राटों का असर, ये हमारे काम की न्यूज़ नहीं है, इसको आप छोड़ सकते हैं क्योंकि ये पॉलिटिकल न्यूज़ है। मैं dainik jagran का मैं बताऊं आपको तो इसमें करंट की न्यूज़ बहुत अच्छी आती हैं, नो डाउट करंट की न्यूज़ बहुत अच्छी आती हैं और एक स्तरीय अखबार है करंट की न्यूज़ के लिए। बाकी इसके जो आईआर का आर्टिकल होता है या फिर जो इकोनॉमिक के आर्टिकल होते हैं वो बहुत अच्छे आर्टिकल होते हैं, उनको आप पढ़ सकते हो।
पॉलिटिकल आर्टिकल को आप वैसे भी किसी भी newspaper में उसको कम से कम पढ़ना चाहिए मेरे हिसाब से, वो कोई हमारे काम के नहीं होते। लेकिन जो हमारी कोई संस्थाओं से जुड़ा हो, कोई संसद से जुड़ा हो, चुनाव आयोग से जुड़ा हो, पंचायती राज से जुड़ा हो, सीबीआई से जुड़ा हो, रॉ से जुड़ा हो, आईबी से जुड़ा हो, या हमारी कोई भी जो संस्था जो हमारे देश का सिस्टम में इन्वॉल्व है उनसे जुड़ा कोई भी आर्टिकल हो तो उसे आप पढ़ सकते हैं। या चुनाव सुधार से कोई जुड़ा आर्टिकल हो उसे आप पढ़ सकते हैं। सारे पॉलिटिकल आर्टिकल भी ख़राब नहीं होते, लेकिन पॉलिटिकल हमें फ़र्क करना होगा। एक होता है आरोप प्रत्यारोप वाले आर्टिकल, जिसमें किसी दूसरी पार्टी पे ब्लेम किया जा रहा हो, तो उसको हमें बचना है पढ़ने से। एक पॉलिटिकल आर्टिकल है जिसे हमारी पॉलिटी का पार्ट है, जैसे कि निर्वाचन आयोग की क्या भूमिका होनी चाहिए, क्या निर्वाचन आयोग के जो कमिश्नर जो चुनाव आयुक्त चुने जा रहे हैं क्या उसका प्रोसेस ठीक है या नहीं, तो उस पर कोई आर्टिकल उसे आप पढ़ सकते हो। या चुनाव आयोग में क्या क्या सुधार होने चाहिए वो आर्टिकल, उस पर आर्टिकल कोई पढ़ सकते हो। या ईवीएम पे कोई आर्टिकल आया हो तो उसे आप पढ़ सकते हो कि ईवीएम की सुरक्षा के लिए चुनाव आयोग क्या कर रहा है, वो पढ़ सकते हो। तो आपको फ़र्क करना होगा कि ये हमारे काम की है या नहीं। अगर आप इस बार का वर्ष का पेपर देखें तो उसमें क्वेश्चन आया था जीएस के अंदर, जीएस पेपर फर्स्ट या सेकंड में आया था, मुझे अभी याद नहीं आ रहा, लेकिन उसमें चुनाव आयोग का एक क्वेश्चन था कि चुनाव आयोग ईवीएम की सुरक्षा के लिए क्या कर रहा है, या मतलब अपनी विश्वसनीयता को कायम रखने के लिए क्या प्रयास कर रहा है, कुछ इस तरह का क्वेश्चन था। तो वो ईवीएम से रिलेटेड जुड़ा हुआ था, तो आप देख सकते हैं उस क्वेश्चन को। अब आगे अपन चलें तो इसके अंदर अब जैसे newspaperस आ रहे हैं, उसमें कोई उसका हेडिंग नहीं है newspaper का, उस पेज का, तो उसमें हमें छांटना है कि हमारे काम काम की कौन सी न्यूज़ है। इसमें एक अगले पेज में देखें, पेज नंबर 6 पे, तो कोहली विराट भरोसे का दूसरा नाम, ये हमारे इतना काम की नहीं है, हमने sports पेज में पढ़ लिया काफ़ी, sports के बारे में ज़्यादा नहीं पढ़ना। गंगा के लिए अब इसमें एक न्यूज़ और देखें अपन, गंगा के लिए समर्पित साधना का सिलसिला, ठीक है। तो इसमें कुछ लोगों का नाम दिया हुआ है जिन्होंने गंगा के संरक्षण के लिए कार्य किए, तो उसको हम पढ़ सकते हैं। ये हमारे एनवायरनमेंट की सेक्शन की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये ऐसी पर्सनैलिटीज़ का उल्लेख किया गया है जो गंगा के संरक्षण के लिए कार्य कर रही है, उसको आप देख सकते हो, ठीक है। गंगा सुरक्षा को प्राण त्यागने वाले संत, तो आप ये जो देख सकते हो क्योंकि ये पर्यावरणविद है, इन्होंने गंगा की सुरक्षा के लिए, गंगा के संरक्षण के लिए कार्य किया है, तो आप इनको देख सकते हैं। क्योंकि UPSC में कई बार क्वेश्चन आ जाता है कि निम्न में से कौन कौन से पर्यावरणविद हैं, तो ये गंगा के संरक्षण के लिए कार्य कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं पर्यावरणविद तो हैं ही, तो इनके बारे में आप देख सकते हैं। अब अगला एक मतलब दिया हुआ है न्यूज़, सीबीआई तोते की आज़ादी जरूरी। एक बार सुप्रीम कोर्ट ने सीबीआई को तोता कहा था, तो उस संदर्भ में सीबीआई को तोता मतलब तोता जो किसी के इशारे पे बोले या किसी के नकल करे, ठीक है। अब इसकी आज़ादी ज़रूरी, आज़ादी मतलब किससे, सरकार से, उस संदर्भ में लिखा हुआ है, तो आप इसको पढ़ सकते हैं क्योंकि ये हमारे इंटरनल सिक्योरिटी पेपर थर्ड का टॉपिक है, इसको आप पढ़ सकते हैं। अब देश में काम करने की दिशा और बदलेगी तकनीक, हमारे पेपर सेकंड थर्ड में दिया हुआ है विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी। अब विज्ञान प्रौद्योगिकी का प्रौद्योगिकी देखो, विज्ञान तकनीक जो होती है वो हमारे जीवन में किस प्रकार उपयोगी है, इस तरह के क्वेश्चन अक्सर आते रहते हैं और हमारे सिलेबस में भी दिया हुआ है। तो देश में काम करने की दिशा और दशा बदलेगी तकनीक, तो ये इंपॉर्टेंट है। तो इसका आप ना कोई मतलब विज्ञान प्रौद्योगिकी पे कोई निबंध आता है, तो जैसे एक निबंध आया था वर्ष 2013 के मुख्य परीक्षा में आया था, क्या विज्ञान प्रौद्योगिकी की सभी समस्याओं का इलाज है, तो उस निबंध के अंदर आप इसका उल्लेख कर सकते थे। इसमें कुछ बातें होंगी उनको नोट कर सकते हैं। इस तरह का अगर कोई निबंध भविष्य में आता है तो आप उसको लिख सकते हैं। तो ड्रोन, अब आ गए तो ड्रोन तकनीक में विश्व का नेतृत्व करेगा भारत, तो ये इनोवेशन लिखा हुआ है हमारे सिलेबस में, इनोवेशन टॉपिक है जिसे हम उसे हिंदी में क्या बोलेंगे, नवप्रवर्तन। तो नवप्रवर्तन से रिलेटेड चीज़ दी हुई है, तो ये हमारे सिलेबस का पार्ट है, इसे आप पढ़ सकते हो। आगे आइए, आगे में है उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर में आईएसआई एजेंट गिरफ्तार, ठीक है। ये थोड़ा सा आप देख सकते हो क्योंकि ये भी इंटरनल सिक्योरिटी का हल्का सा आप देख सकते हो, क्योंकि अगर कोई एजेंट, विदेशी खुफिया एजेंसी का कोई एजेंट या टेररिस्ट पकड़ा जा रहा है, किस रूप में रह रहा था, तो आप इसको देख सकते हो, ये थोड़ा काम का। अब एक न्यूज़ दी हुई है इस newspaper में, सीमाओं की हिफाजत करेगा सारंग तोप, सारंग तोप। तो अब इसमें ये दिया हुआ है कि सारंग तोप कहाँ बनाया जा रहा है, तो इसमें लिखा हुआ है कि आयुध निर्माणी कानपुर में बनी सारंग तोप, ठीक है, सीमा पर दुश्मनों के छक्के छुड़ाएगी। तो आपको ये पता चल गया कानपुर में बन रही है, ठीक है। फिर आप इसमें ये भी लिखा हुआ है कि इस तोप की विशेषताएं क्या होंगी। तो आयुध निर्माणी बोर्ड और रक्षा मंत्रालय के बीच 25 अक्टूबर को नई दिल्ली में एक नवविकसित 155 mm और 45 कैलिबर की अप गनिंग सारंग तोप के लिए करार हुआ। तो इसकी विशेषताएं दी हुई है। तो आपने अब इसकी मारक क्षमता को देखते हुए भगवान विष्णु के धनुष सारंग के नाम पर इसका नाम रखा गया है, ठीक है, ये देख लिया। और इसकी देखो ये दिखी हुई है 29 किलोमीटर की दूरी तक सारंग तोप मार कर सकती है, तो इसकी मारक क्षमता 39 किलोमीटर, ठीक है। तो बस इतना सा ये काम की चीज़ है। अब क्वेश्चन ये एक और आएगा कि अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं की सुरक्षा की मतलब बढ़ाने के लिए भारत सरकार क्या कर रही है, तो आप इसमें लिख सकते हो, एक पॉइंट आप उसमें भी डाल सकते हो कि सरकार ने भी हाल ही में सारंग तोप सीमाओं की सुरक्षा के लिए सारंग तोप के निर्माण का करार किया है और सारंग तोप के निर्माण के द्वारा देश की सुरक्षा को बढ़ावा मिलेगा सीमाओं। तो आपने ये चीज़ें एक तो करंट प्रीलिम्स के भी तैयार हो गया और Mains का भी तैयार हो गया, ठीक। अब जैसे उद्योगपति समीर थापर समेत 16 को राहत, ठीक है। अब ये कोई हमारे काम की नहीं, इसको छोड़ सकते हो। पंजाब में महिला अधिकारियों से कतराने लगे मंत्री और विधायक, मी टू का खौफ, ये हमारे काम की नहीं है इतना, इसको आप इतना नहीं देखना, ठीक है। जम्मू कश्मीर में ग्रिड स्टेशन पर आतंकी हमला, एएसआई शहीद, इसको थोड़ा सा पढ़ सकते हो आप, क्योंकि कहीं ना कहीं इंटरनल सिक्योरिटी है, बॉर्डर का हमारे जो तनाव बढ़ रहा है, जो हमारे सैनिकों सोल्जर्स को नुकसान हो रहा है, वो हमारे काम की न्यूज़ है। लापरवाही ने ली हाथियों की जान, ये इंपॉर्टेंट है।
ये बहुत इंपॉर्टेंट है। उड़ीसा के देकानल जिले, है ना, देकानाल जिले में कमलांग नहर के बाद शुक्रवार देर शाम करंट लगने से 7 हाथियों की मौत हो गई। तो ये एग्जाम में क्वेश्चन ये नहीं पूछा गया कि कहाँ करंट लगने से हाथी की मौत। आप जब क्वेश्चन हाथियों से या वन्य जीवों के संरक्षण से संबंधित कोई क्वेश्चन आएगा, जैसे क्वेश्चन आ जाए कि भारत में हाल ही में जैव विविधता में कमी आई है या जैव विविधता को नुकसान पहुंचा है, क्या कारण रहे, तो आप इसका उल्लेख कर सकते हैं इस घटना का कि हमारे देश में अभी भी कई जंगलों से करंट के तार गुजर रहे हैं जो बहुत नीचे हैं, जो वहाँ के जानवर जब आते जाते मूवमेंट करते हैं तो उनको नुकसान हो जाता है। उसकी वजह से हाल ही में आप बता सकते हो, हाल ही में उड़ीसा के देकनाल में जब बिजली की लाइन गुजर रही थी और इतनी नीचे थी कि उससे वहाँ पे कई हाथियों की मौत हुई। या फिर हाथी हमारे जंगलों से कई बार रेलवे ट्रैक गुजर रहा होता है तो हाथी जब पार करते हैं उनका एक रूट होता है, भाई जानवर को एक रूट होता है, वो उनको तो पता नहीं होता भाई रेलवे लाइन है या नहीं, जब वो उससे गुजरते हुए ट्रेन आ रही होती है उससे कई बार टकरा कर जानवरों की मौत हो जाती है। तो आप इनका उल्लेख कर सकते हो कि भाई रेलवे ट्रैक्स, बिजली लाइनों का जाल ना हो जंगलों के अंदर जहाँ पर वन्य जीव ज़्यादा है, तो अगर हो तो उसके आसपास बैरिकेड्स हो ऊंचे ऊंचे ताकि जानवर उसके आसपास उसके अंदर ना आ सकें। तो आप इसका उल्लेख कर सकते हो, इस घटना का उल्लेख कर सकते हो। अगर ये घटना का उल्लेख कर दे, क्योंकि अब ये घटना काफ़ी पॉपुलर हो गई है, तो इस घटना का आपने उल्लेख कर दिया तो आपके 1-2 नंबर हर क्वेश्चन में बढ़ जाते हैं। ठीक है। अब अगली न्यूज़ है यूपी बोर्ड में परीक्षा में अब कम प्रश्न और अधिक अंक, तो ये हमारे काम की नहीं। ठीक है। आरटीआई कार्यकर्ता बता बिल्डर से रंगदारी वसूल 3 करता, ये भी काम की नहीं है। करवा चौथ पर चांद ना आया ना बुझ के चांद, ये भी कोई काम की नहीं है। तो इस तरह की हमने देखा जो हमारे सिलेबस से जोड़कर हम देख रहे हैं न्यूज़ को। ठीक है। अब आगे राहुल की नाराजगी के बीच 37 नामों वाली तीसरी सूची जारी। अब चुनावों की हर पार्टी द्वारा जो कैंडिडेट्स घोषित किए जा रहे हैं ये हमारे कोई काम की नहीं है, इसको नहीं देखेंगे। फिर छत्तीसगढ़ में विकास से ही नक्सलवाद का खात्मा संभव, ये इंपॉर्टेंट है कि डेवलपमेंट से ही नक्सलवाद का खात्मा संभव हो सकता है। तो कोई विचार है तो उसको हम समझ सकते हैं। ठीक है। जागरूकता के लिए बजाई जा रही है मतदाता आरती, ये इंपॉर्टेंट है कि हम चुनाव आयोग द्वारा या चुनाव में जो भी जिला प्रशासन में जो भी संस्थाएं हैं वो वोटर्स में चुनावों के लिए जागरूकता फैलाने के लिए क्या कार्य कर रही है। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, इसे आप देख सकते हैं। ठीक, इसमें बहुत अच्छे गांव चौपालों में बज रही है आरती। ठीक है, तो ये चीज़ें आप उल्लेख कर सकते हैं अपने आंसर में कि चुनाव आयोग भारत में मतदाताओं में मतदान प्रतिशत बढ़ाने के लिए क्या क्या कार्य कर रहा है, तो इन घटनाओं का आप अपने आंसर में उल्लेख कर सकते हो। कांग्रेस से दूर ही रहे विपक्षी पार्टियां, कहीं बाद में मीटू ना कहना पड़े, ये पॉलिटिकल न्यूज़ है, इसको हमें नहीं देखना, हमारे कोई काम की नहीं है। मोदी का फिर पीएम बनना जरूरी उपेंद्र, ये भी हमारे काम की न्यूज़ नहीं। बिहार में भाजपा देगी आधा दर्जन सीटों की कुर्बानी, ये भी हमारी काम की न्यूज़ नहीं। दिवाली से पहले योगी मंत्रिमंडल में फेरबदल संभव, ये भी हमारी काम की न्यूज़ नहीं है।
फिर अगले पेज पे अगर हम आए तो इस पे देखेंगे राजनीतिक दोस्ती को और गहरा करेंगे मोदी और एबी, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये जापान के जो प्रधानमंत्री है, ठीक है, उनमें और शिंजो एबी और भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, नरेंद्र मोदी अभी टोक्यो पहुंचे। भारत जापान वार्षिक बैठक जो हमारे हर साल हमारे प्रधानमंत्री और वहाँ के प्रधानमंत्री के बीच बैठक होती है, उसमें भाग लेने के लिए प्रधानमंत्री टोक्यो पहुंचे। तो ये इसलिए इम्पोर्टेंट है इस न्यूज़ को क्योंकि हाँ, जापान इस वक्त भारत का सबसे प्रमुख रणनीतिक और आर्थिक साझेदार है और हमारा बहुत अच्छा दोस्त है, जिस जो हमारे हर बुरे वक्त में हमारे साथ है। तो जापान से हमारे देश में बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट भी हो रहा है। दिल्ली और मुंबई और अहमदाबाद के बीच में बुलेट ट्रेन की स्थापना भी जापान के सहयोग से हो रही है। तो इस दृष्टि से भी ये न्यूज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अब हमारे जब प्रधानमंत्री वहाँ जाएंगे तो उनके बीच क्या क्या समझौते हुए, क्या क्या जो डील हुई, वो इम्पोर्टेंट होगा। तो इस पर न्यूज़ पे नज़र बनाए रखें। जैसे मोदी एबी का एजेंडा, अब एजेंडा का मतलब क्या है कि इन बातचीत में क्या एजेंडे होंगे। भारत व जापान के बीच वैश्विक कनेक्टिविटी परियोजना की शुरुआत, तो वैश्विक कनेक्टिविटी जैसे रोड ट्रांसपोर्ट, ठीक है, तो इस तरह की कुछ होंगे सब। ऑस्ट्रेलिया व अमेरिका के साथ मिलकर 4 देशों के गुट की स्थापना की समीक्षा, तो ये किसको बनाया जा रहा है, चीन को ध्यान में रखकर बनाया जा रहा है, तो इस दृष्टि से भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। भारत में जापान की मदद से शुरू होने वाले बुलेट ट्रेन परियोजना की समीक्षा, समीक्षा मतलब आगे हम अभी कहाँ तक पहुँचे और कहाँ तक बढ़ना है आगे। भारत में 1 लाख प्रशिक्षित भारतीय को रोजगार के अवसर पर वार्ता, यानी भारत में जो स्किल्ड लेबर है उसको जापान कैसे रोजगार देगा उस पर वार्ता। संयुक्त तौर पर हथियारों के विकास, मतलब दोनों मिलकर डिफेंस के लिए अगर कोई हथियार डेवलप कर रहे हैं तो उस पर न्यूज़, तो इन सब चीज़ों पर ये चर्चा होगी। तो इस दृष्टि से ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आईआर का न्यूज़ है, राइट। अब सबरीमाला मामले में स्वामी संदीपानंद के आश्रम पर हमला, ठीक है, तो ये अपना इंपॉर्टेंट नहीं है इतना कुछ, ठीक है। करनैल सिंह के स्थान पर ईडी के नए प्रमुख होंगे एसके मिश्रा, ये इंपॉर्टेंट है। ईडी क्या है, किस मंत्रालय, अब आपने जैसे ही पढ़ा ईडी, ईडी का हिंदी अर्थ है प्रवर्तन निदेशालय, अंग्रेजी में बोलेंगे इसे इमिग्रेशन डिपार्टमेंट। तो ये डिपार्टमेंट किस मंत्रालय के अधीन कार्य करता है, सबसे इंपॉर्टेंट इस ये आपको खुद देखना है, जरूरी नहीं कि ये न्यूज़ में ही मिलेगी। आप में क्यूरियोसिटी होनी चाहिए कि जब ये कोई ऐसी कोई निदेशालय है और रोजाना अखबारों में आता रहता है तो इसकी स्थापना कब हुई, ये कौन से मंत्रालय के अधीन कार्य करता है, इसके प्रमुख कौन है, इसके कार्य क्या होते हैं, ये आपको देखना चाहिए। हो सकता है कि Mains में अगली बार ईडी से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आ जाए कि ईडी की स्थापना किस लिए हुई, ये किस मंत्रालय के अधीन कार्य करता है, उसके लिए कार्य क्या होते हैं, क्या आप इस कार्य को संतोषजनक समझते हैं या इसको और ताकतवर बनाया जाना चाहिए, कुछ इस तरह के होंगे, ठीक है। जैसे इस बार आया था ना अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति या अन्य पिछड़ा वर्ग आयोग, क्या इनका एक साथ विलय किया जा सकता है, कुछ इस तरह के क्वेश्चन आए थे ना, इस तरह के क्वेश्चन इनमें भी आ सकते हैं, इसलिए नज़र गड़ाए रखो क्योंकि 5-7 तो एजेंसी है ही जो भ्रष्टाचार इनमें नकेल कसती है, जैसे सीबीआई हुआ, ईडी हुआ, ठीक है, आईबी हुआ, ये 5-7 एजेंसी है, इन पे आप नज़र रखो।
फाइनेंशियल इंटेलिजेंस हुई, तो ये सारी 5-7 एजेंसी, उन पर आप नज़र रखो, कब स्थापना हुई, क्या हुई, CVCS केंद्रीय सतर्कता आयोग है, तो इन पर नज़र बनाए रखें, ठीक है। सौदे में हम जो चाहते थे वह देने में रिलायंस सक्षम, दासो एविएशन, इसको आप देख सकते हैं। रिलायंस डिफेंस, ये राफेल सौदे से रिलेटेड कोई न्यूज़ है तो आप इसको देख सकते हैं। इसमें काम की चीज़ है कि राफेल जो विमान है कौन सी कंपनी बना रही है, तो दसाल्ट एविएशन बना रही है। और इसमें इंपॉर्टेंट है कि राफेल मतलब डसाल्ट एविएशन किस देश की कंपनी है, ये हमारे काम की इंपॉर्टेंट है, ये वहाँ की है, फ्रांस की, तो ये इंपॉर्टेंट है। बाकी ये रिलायंस सक्षम है या नहीं, ये इन चीज़ों पर हमें ध्यान नहीं देना अभी, ठीक है। ये इंटरव्यू से रिलेटेड क्वेश्चन है, बाकी अभी अपने प्री और मेन से रिलेटेड नहीं है। किसी संस्था या सरकार से बड़ा है राष्ट्र जेटली, ये हमारे काम की चीज़ नहीं है, हमारे ना तो एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट ना कुछ। ग्रीन पटाखों को लेकर चला पुलिस का डंडा, ठीक है। तो ये ग्रीन पटाखे क्या होते हैं, थोड़ा सा ये देख लेना है कि ग्रीन पटाखे है होते क्या है, ठीक। सरकार ने DTC के हड़ताली कर्मचारियों पर एस्मा लगाया, तो यहाँ पे है ना, ये हमारे काम की न्यूज़ नहीं है, ठीक है, इसको आप छोड़ सकते हो। IGI पर पहली बार महिला कमांडो संभालेगी सुरक्षा, इसको आप देख सकते हो क्योंकि ये वुमन एम्पावरमेंट से रिलेटेड न्यूज़ है। महिला कमांडो, यानी कि ये बहुत बड़ी बात है कि महिलाएं अब कमांडो बन रही हैं, ठीक है, और उनकी मतलब सुरक्षा की जिम्मेदारी होगी जो इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट है। तो आप जब वीमेन एम्पावरमेंट का कोई भी निबंध आए या कोई भी सोशल इशू आए तो उसमें आप इस घटना का उल्लेख कर सकते हो कि अब हमारे देश की महिलाएं हमारे देश की सुरक्षा व्यवस्था को भी संभाल रही हैं, अब वो पुरुषों से किसी भी क्षेत्र में पीछे नहीं है। हाल ही में सरकार द्वारा अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट पर महिला कमांडो की व्यवस्था की, तो आप इसका उल्लेख कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपने क्या देखा, आपको सिलेबस पता होगा तो आप newspaper को ढंग से पढ़ पाओगे और प्रीवियस ईयर के पेपर देखते रहो। लुधियाना में मिला एक हाथ व धड़, ये काम का नहीं है। प्री ग्रुप की HR manager Natasha गिरफ्तार, ये भी काम की। चाकू से हमला कर चाय विक्रेता की हत्या, ये भी काम की नहीं है। बस से नहीं अब ट्रेन से होगी मुफ्त तीर्थ यात्रा, हाँ ये देख सकते हैं। वरिष्ठ नागरिकों के लिए दिल्ली सरकार द्वारा कोई योजना चलाई जा रही है तीर्थ यात्रा, तो इसका आप उल्लेख कर सकते हो। तो जब आप लिखोगे कि वरिष्ठों के लिए सरकार क्या कर रही है, तो आप स्टेट गवर्नमेंट की योजना, सेंट्रल गवर्नमेंट की योजना का उल्लेख के साथ साथ स्टेट गवर्नमेंट की योजनाओं का भी उल्लेख कर सकते हैं। जब आप आंसर लिखोगे कि भाई सीनियर सिटीजन्स के लिए वर्तमान सरकार मतलब सरकार द्वारा क्या किया जा रहा है, ठीक है, या सीनियर सिटीजन्स की क्या कंडीशन है सरकार द्वारा, तो आप है ना जरूर सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ साथ स्टेट गवर्नमेंट की योजनाओं का भी उल्लेख कर सकते हैं, ठीक है। अब ये आपका पूरा newspaper हुआ। तो मैंने एक newspaper उठाया आपके सामने, उसका एक हर पेज का मैंने विश्लेषण किया। इसी तरह अगर आप देखो, ये जैसे newspaper एक jansatta उठा लेते हैं हम, ठीक है।
ये jansatta आपके सामने एक newspaper है, ठीक है, इसको हमने उठा लिया। अब इसको हम देख सकते हैं, वही जो इसमें चीज़ दिया हुआ है वही इसमें है। अब जैसे पहला फ्रंट पेज है, राम जन्मभूमि पर मामला सुप्रीम कोर्ट में नए पीठ में सुनवाई 29 से, तो ये हमारे अभी कोई काम की न्यूज़ नहीं है, आप इसे छोड़ सकते हैं, ठीक। अब अगली न्यूज़ है इसमें, कन्नूर में भाजपा अध्यक्ष अमित शाह ने कहा सबरीमाला को बर्बाद करना चाहती है वामपंथी सरकार, तो ये हमारे काम की नहीं है। मैंने सबरीमाला में सिर्फ ये बताया कि सबरीमाला कहाँ स्थित है, कौन से भगवान का मंदिर है, यहाँ मतलब क्या विशेषता है इस मंदिर की, स्थापत्य कला देख सकते हैं, ठीक है, और ये क्यों चर्चा में इतना देख सकते हैं। बाकी कौन पॉलिटिकल पार्टी किसके ऊपर क्या ब्लेम कर रही है क्या नहीं कर रही, ये हमारे काम की न्यूज़ नहीं है। नक्सलियों के बारूदी सुरंग में विस्फोट में 4 जवान, तो ये नक्सली से रिलेटेड हमारी इंटरनल सिक्योरिटी का टॉपिक है, तो इसे आप देख सकते हैं अच्छे से, इस पर आप नज़र बनाए रखिए, ठीक है, कि अभी भी है ना सरकार द्वारा प्रयास किए जाने के बावजूद भी ये घटनाएं हो रही है नक्सली, तो नक्सली समस्या अभी भी विद्यमान है, अभी भी शांत नहीं। दिल्ली के पूर्व मुख्यमंत्री मदन लाल खुराना का लंबी बीमारी के बाद निधन, तो ये इंपॉर्टेंट है, ये पर्सनैलिटी से रिलेटेड क्वेश्चन है कि मदन लाल कौन थे, दिल्ली के मुख्यमंत्री रहे थे, उनका निधन हो गया, तो ये पूछा जा सकता है एग्जाम में, ठीक है, ये पर्सनालिटी से। जापान पहुंचे प्रधानमंत्री मोदी शिंजो अबे के साथ, तो वो हमने उस newspaper में चर्चा की, वही न्यूज़ यहाँ पर है, ठीक है। तो ये IR का सेक्शन है। पावर ग्रिड पर आतंकवादी हमला, जवान शहीद, ये आप देख सकते हो क्योंकि ये भी इंटरनल और हमारी भारी सुरक्षा से जुड़ा हुआ है। देश किसी भी संस्थान और सरकार से बड़ा, तो एक स्टेटमेंट मिला, बहुत अच्छा स्टेटमेंट है, आप इसको ध्यान रख सकते हैं कि देश से बड़ा कुछ भी नहीं होता, राष्ट्र से बड़ा कुछ भी नहीं होता। तो आप ये ऐसे स्टेटमेंट्स का यूज़, किसी नेता का नाम मत लिखो कि उसी नेता ने कहा, आप बस उस ऐसी लाइनों को अपने निबंध में लिख सकते हो, ठीक है। या फिर केस स्टडीज़ में इस तरह की कई डिलेमा वाली कंडीशंस आती हैं कि आप कोई फॉरेन सेक्रेटरी बने हो, देश के हित के लिए कार्य करना है, आपके सामने कोई पारिवारिक समस्या आ गई है, इस स्थिति में आप क्या करोगे, तो आप इस लाइन को लिख सकते हो, देश किसी भी संस्थान और सरकार या किसी व्यक्ति से भी बड़ा है। इस तरह की। विश्व चैंपियन धोनी T20 से बाहर, ये कोई काम की न्यूज़ नहीं है हमारे, इसको आप छोड़ सकते हैं, ठीक है। अब लास्ट पेज में इस पर ऐड दिया हुआ है, इसको छोड़ सकते हो, आगे आ जाओ। अब इसमें लिखा है खेल, तो खेल का पेज उसमें भी था, इसमें भी है। तो आपने भारत सी बना देवधर ट्रॉफी चैंपियन, ये काम की चीज़ मिल गई। ऐसे ही इसमें 2-4 न्यूज़ें दी हुई sports की, आप देख सकते हैं। सिंधु श्रीकांत फ्रेंच ओपन से बाहर, तो हमने वहाँ भी पढ़ा, यहाँ भी वही है। अब देखो दुनिया, दुनिया मतलब विश्व, तो विश्व मतलब अंतर्राष्ट्रीय संबंध, व्यक्तिगत नुकसान वाली राजनीति खत्म हो ट्रंप, ठीक है, तो ये छोड़ सकते हैं हम न्यूज़। श्रीलंका, श्रीलंका इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमारा पड़ोस में है। श्रीलंका राजनीतिक संकट गहराया, तो आप पढ़ सकते हो वहाँ राजनीतिक संकट क्या है, क्या गहरा गया संकट, ठीक है, आप देख सकते हो। अब इजरायली गोलाबारी में 5 फिलिस्तीनी नागरिक मारे गए, तो इसको आप छोड़ सकते हो। पाकिस्तान में अदालत ने लगाई भारतीय फिल्म सीरियलों पर पाबंदी, ये इंपॉर्टेंट है, आप देख सकते हैं, क्योंकि ये भारत पाकिस्तान के संबंध पहले ही ऑलरेडी तनाव में, और इस तरह की पाबंदियों से संबंध और भी बिगड़ेंगे, तो आप देख सकते हो। इमरान की बहन की है यूएई में बेनामी संपत्ति, ठीक है, इसको थोड़ा बहुत देख सकते हो, कोई ज़्यादा काम की चीज़ नहीं है हमारे। ब्रिटानिया कंपनी ने गणेश नाम के बियर को वापस ली, ये भी कोई काम की नहीं है। अमेरिका में गोलाबारी, ये कोई नहीं। खगोशी मामले में सऊदी अरब में चलेगा मुकदमा, ये देख सकते हो, ये हमारे काम की है, क्योंकि एक पत्रकार और जो भी बहुत बड़े पत्रकार थे जिनकी हत्या एक षड्यंत्र के तहत कर दी गई, इसको आप देख सकते हैं, ठीक है। संसद के शीतकालीन सत्र में पारित, तो अब आगे है व्यापार, व्यापार मतलब फिनांस, अब फिनांस मतलब बिजनेस, ठीक है। संसद के शीतकालीन सत्र में पारित हो सकता है उपभोक्ता संरक्षण विधेयक, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। उपभोक्ता संरक्षण विधेयक 1986 में आया था, अब उसमें कुछ संशोधन किया जा रहा है, तो आपको संशोधन पता होने चाहिए। Mains की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है और prelims की दृष्टि से भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उपभोक्ता वैश्विक संकेतों कमजोर मांग से सोने में नरमी, ये थोड़ा देखते रहा करो, ऐसी घटना है, इससे आपको पता चलेगा कि व्यापार पे कौन कौन चीज़ें असर करती है। दूरसंचार उपकरण निर्माता कंपनी 4000 करोड़ का निवेश करेगी, तो वो जो हुआ है ना इंडियन मोबाइल कांग्रेस, तो इसमें भी दिया हुआ है। एनटीपीसी में कोयले की किल्लत से बिजली उत्पादन में कमी। अब देखो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। भारत में हाल ही में एक प्रश्न उठा था कि कोयला को क्यों ना निजीकरण कर दिया जाए, क्योंकि कोयला पे एकमात्र अधिकार कोल इंडिया लिमिटेड का है, ठीक है। और हमारे जो देश में ऊर्जा संकट में कारण क्या है, तो आप इसका उल्लेख कर सकते हो कि कोयला की कमी से हमारे जो ऊर्जा उत्पादक संयंत्र है वो अपनी पूरी क्षमता से कार्य नहीं कर पा रहे हैं। तो इन घटनाओं का, इन चीज़ों का आप उल्लेख कर सकते हैं। तकनीक से उपज बढ़ाई जा सकती है दास, ठीक है। अब ये टेक्नोलॉजी किस तरह से हमारे प्रोडक्शन को इनरिच कर सकती है। 3 वामपंथी कार्यकर्ताओं को छोड़ा, 3 वामपंथी कार्यकर्ताओं को 6 नवंबर पुलिस हाथ में भेजा, ये काम की नहीं। रोमिला थापर की पुनर्विचार याचिका खारिज, ये भी छोड़ो। भारत चीन सीमा विवाद पर अगले महीने बातचीत, ये इंपॉर्टेंट जो हमने वहाँ पढ़ा, ठीक है। चौपट हाल में अर्थव्यवस्था, ये पी चिदम्बरम का आर्टिकल है, अर्थव्यवस्था रिलेटेड है, आप इसे पढ़ सकते हैं। इन्होंने क्या मतलब ये क्या चीज़ बता रहे हैं इकोनॉमिक्स के बारे में, इसे आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। सीबीआई की रहस्य कथा, ये भी आप पढ़ सकते हो क्योंकि सीबीआई के बारे में दिया हुआ है। बाकी आगे चलो। मामूली कहा सुनी के बाद चाकू घोंपकर युवक की हत्या, ये हमारे काम की नहीं है। गुजरात के पूर्व विधायक पर बलात्कार का आरोप, मामला दर्ज, ये भी काम की नहीं है। 8वीं के छात्र ने शिक्षक पर हमला किया, मामला दर्ज, ये भी काम की। जाति और सामुदायिक विभिन्न समाज की स्थापना कैसे आर्य समाज को, तो हाँ ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमारी हिस्ट्री में भी है आर्य समाज, तो आर्य समाज की अच्छा कार्य क्या किया उसका आप देख सकते हो, ठीक है। कल चक्का जाम करेंगे डीटीसी कर्मचारी, ये इंपॉर्टेंट नहीं। बड़े बड़े विज्ञापन देकर नाकामियों पर पर्दा डाल रही है सरकार, ये भी काम की नहीं। महंगी मशीनों के अभाव में जा रही मजदूरों की जान, महंगी मशीनों के अभाव में जा रही, तो इसको आप देख सकते हो क्योंकि ये लेबर से जुड़ा हुआ है, श्रम से जुड़ा हुआ है, मजदूरों से जुड़ा हुआ है, ठीक है।
प्रदूषण फैलाने पर होगी आपराधिक कार्रवाई, ये इंपॉर्टेंट है। खराब होती वायु गुणवत्ता पर बोले केंद्रीय मंत्री हर्षवर्धन। तो सरकार क्या स्टेप उठा रही है, ये इंपॉर्टेंट। नए मुखिया के नाम पर आम सहमति बनाने की कवायद, राहुल गांधी से मिले पीसी चाको, ये कोई इंपॉर्टेंट नहीं। आदिवासियों को खुद लिखना पड़ेगा अपना इतिहास, ठीक है, ये भी छोड़ सकते हो। सुरक्षा कर्मियों को नहीं, हाँ ये पढ़ सकते हो। आदिवासियों को खुद लिखना पड़ेगा अपना इतिहास, क्योंकि ये ट्राइबल से जुड़ा हुआ है, इसको आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। सरकार पर नौकरशाही हावी होने का आरोप गलत, खट्टर, ये न्यूज़ हमारे काम की। लोकसभा सीटों के बंटवारे में महागठबंधन के प्रमुख घटकों के अलग अलग सुर सुनाई दिए, ये भी काम की नहीं है। कुशवाहा ने कहा मजबूती से राजा के साथ हूँ। एसके मिश्रा 3 महीने के लिए ईडी प्रमुख, एसके महीने 3 महीने के ईडी प्रमुख, ये इंपॉर्टेंट है। कुशवाहा ने कहा मजबूती से राजग के साथ हूँ, ये काम की नहीं, छोड़ सकते हो। आगे आओ, बस ये newspaper कंप्लीट, ठीक है। अगर देखें हम newspaper तो ओवरऑल हम देखें तो कुछ newspaper में कुछ चीज़ें अच्छी है, कुछ भी नहीं। जैसे jansatta का देखें तो उसके आर्टिकल थोड़े अच्छे आते हैं, बैलेंस्ड होते हैं। अगर आप दैनिक भास्कर के देखें उसके भी आर्टिकल बैलेंस्ड आते हैं। दैनिक भास्कर newspaper में आप आर्टिकल पढ़ सकते हैं, उसके अच्छे आते हैं। ऐसे dainik jagran के भी आर्टिकल, कुछ आर्टिकल बहुत अच्छे होते हैं, लेकिन कुछ आर्टिकल बायस्ड होते हैं। जैसे पॉलिटिकल आर्टिकल, उनके जो पॉलिटिकल आरोप लगाते हुए आरोप प्रत्यारोप वाले आर्टिकल होते हैं वो बायस्ड होते हैं, तो उसको पढ़ने से मेरे हिसाब से बचना चाहिए। बाकी उसकी dainik jagran का करंट का जो है वो अल्टीमेट है, वो हिन्दू के लेवल का है, उसका करंट बहुत अच्छा करंट है, उसका इकोनॉमिक पेज वाले भी बहुत अच्छा आता है। तो मेरे हिसाब से आप दो newspaper पढ़ सकते हैं। जैसे अगर आप पढ़ना चाहें तो एक है ना, साथ में इकोनॉमी हमारे प्री में और Mains में बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप इकोनॉमिक टाइम्स एक newspaper आता है हिंदी में, उसको आप पढ़ सकते हैं। उससे आपकी इकोनॉमी के प्रति समझ अच्छी डेवलप होगी धीरे धीरे, एक दिन में नहीं होगी लेकिन धीरे धीरे डेवलप होने लगेगी। और एक हिंदी पेपर आप कोई भी ले लो, चाहे दैनिक भास्कर पढ़ लो, चाहे jansatta पढ़ लो, चाहे dainik jagran पढ़ लो, इनमें से आप कोई भी newspaper एक ले सकते हैं, एक newspaper का चुनाव कर लें। लेकिन the Indian economic times जो हिंदी वाला आता है उसे आप डेली पढ़िए। उसके अलावा जो करंट में कुछ चीज़ें छूट जाती है, जो आप मंथली करंट की मैगजीन पढ़ते हैं उसमें वो चीज़ें कवर हो जाती है। मंथली मैगजीन मुझे दो मैगजीन मुझे करंट के लिए ठीक ठाक लगी, एक तो सिविल सर्विसेज क्रॉनिकल, एक विजन की मैगजीन आती है मंथली, वो भी अच्छी है, हिंदी में अवेलेबल है, उसे आप पढ़ सकते हैं, और सिविल सर्विसेज क्रॉनिकल पढ़ सकते हैं। उसके अलावा अगर आप और करंट में कुछ देखना चाहते हैं, भाई हिन्दू का आप देखना चाहते हैं, तो आप स्टडी IQ या ओनली ias जो साइट है उस पर हिन्दू के जो ट्रांसलेशन अवेलेबल होते हैं पर डे, एडिटोरियल्स के भी और करंट के, वो पढ़ सकते हैं आप। तो दोस्तों बस आपको सबसे पहले अपना, अब मैं अपनी बात को संक्षेप में दो लाइन में कहना चाहूँगा कि सबसे पहले आप अपने सिलेबस पे फोकस करें, सिलेबस को ध्यान में रखें। जब तक सिलेबस ध्यान में नहीं होगा तब तक आप newspaper में पता नहीं लगा पाओगे कि कौन सी आपकी काम की चीज़ है, कौन सी काम की नहीं। दूसरी चीज़, पिछले साल के पेपर देखते रहें, जो newspaper से रिलेटेड जो क्वेश्चन आए हैं Mains में और प्री में, उनको देखते रहें। उसी से आपको newspaper पढ़ते हुए पता चलेगा कि मेरे काम की न्यूज़ कौन सी है। तीसरा, newspaper एक हिंदी newspaper रख लीजिए, उसके साथ एक इकोनॉमिक टाइम्स जो हिंदी वाला आता है उसे आप पढ़ सकते हैं। आशा करता हूँ कि जो मैंने आपके साथ जो मैंने अपना वीडियो शेयर किया वो आपके लिए उपयोगी साबित होगा। जय हिंद, जय भारत।